हलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका study with gd में मैं हूँ आपका दोस्त घंचाम धनगर और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो आप revision questions की मांग कर रहे थे दोस्तों एकोनोमिक्स के रिविजन के सारे सारे कोईस्टन लगभग 40 से जादा इनकी संक्या उगी दोस्तों और कि यह से ही कोई नया वीडियो अप लोड़ हो आपको तुरंद उसका नोटिवीकेशन बिल जाए और किसी भी अपडेट को आप मिस ना करें और दोस्तों इसा के लोगों के साथ लोगों से करना चाहूंगा कि जितने भी शोशल मीडिया प्लेटफॉरम का यूज करते हैं वर्ट से पेसबूक इंस्टाग्राम टेलिग्राम जितने भी मीडियम सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों करके महां पर इन वीडियोज को शेयर अवस्च्रे करें शुरू करते हैं दोस्तों आज के economics के सम्मेलित प्रश्ण है दोस्तों विभिनी topics के जिन्सके माध्यम से हम अपना revision करेंगे सबसे पहला है wealth of nations पुस्तक किस ने लिखी थी तो दोस्तों यह बहुत सरल प्रश्ण है दोस्तों Scotland के निवासी थे Adam Smith और दोस्तों किस व्यक्ति को आधुनी कर्थशास्त्र का जनक बोला जाता है तो दोस्तों वे Adam Smith ही है जो आधुनी कर्थशास्त्र के जनक कहलाते हैं अगला है planning and the poor पुस्तक के लेखक कौन है तो डेविड रिकार्डो बीएस मिनहास गुननार मि दोस्तों लेखक है यदो आपने पुराने वीडियो नहीं देखें थो वेस् वीडियो के मध्यम से अगला है इनडिया यिज विक्री के लिए कि लिए सिप्क्रम सेट खुश्वध्ण सिंण और चृतरा मिन्यां कि लिए लिखे दोस्तों इंडिया is its for sale नाम की उस्तः सुभ्रमाणया ने अगला देखते हैं पॉलिटिक्स ञर्क मतलब किया तो जेसी क्रफलानी जेबी क्रफलानी या केजी मशरुवाला तो दोस्तों चर्खा और पॉलिटिक्स और चर्खा पुस्तक जो है दोस्तों उसके रशनाकार थे कौन जेबी क्रफलानी जेबी क्रफलानी दोस्तों भारती संविधान सभा से भी जूड़े है थे दोस्तों और भा दादा भाई नोरोजी या सत्यंद्र नाथ टेगोर कौन है दोस्तों इस पुस्तक के रचनाकार और यह पुस्तक प्रसिद्ध भी क्यों है इसके बारे में भी हम जानेंगे दोस्तों दादा भाई नोरोजी ने लिखी थी पुवर्टी एंड अन ब्रिटिश रूल इंडिया यह प्रसिद्ध क्यों है दोस्तों तो यह पहली पुस्तक थी दोस्तों इसी जिसमें दादा भाई नोरोजी ने बताया था कि भारत का स्चोशन किया जा रहा है इंडिया को लूट रहे हैं कौन ब्रिटिश इर्स लूट र प्लान एकोनोमी फोर इंडिया पुस्तक किस नहीं लिखी तो दोस्तों यह पुस्तक बहुत प्रसित है और कल के वीडियो में हमने इसके बारे में जाना था ज्यादा भाई नोरोजी सर मौक्ष गुंडम विश्वेश्व रहिया डाक्टर मनमहन सिंग या श्री केम मुंशी दोस्तों इस पुस्तक के रश्वेश्व रहिया और दोस्तों यही इंडिया में जो प्लानिंग है दोस्तों उसके लिए प्रमोख रूप से जाने भी जाते हैं अगला है फ्री ट्रेड टूडे पुस्तक के लेखक कौन है फ्री ट्रेड फ्री ट्रेड क्या होता है दोस्तो दोस्तों इसको भी समझेंगे हम पी एन भगवती जगदिश भगवती सी रंग राजन या जे एम लिंग दो इसने पुस्तक की रशना करी तो दोस्तों फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक जो हैं दोस्तों इसके रशनाकार थे जगदिश भगवती और दोस्तों पी एन भगवत है दोस्तों जैसे कोई इंडिया में कोई भी देश सामान बेचना चाहे तो दोस्तों उस पर कोई भी पाबंदी यदि इंडिया के द्वारा नहीं लगाए जाती है कस्टम्स टेकसस के द्वारा उसको रोका नहीं गयाता है दोस्तों और वहां पर कोई भी समस्यां खड़ी नहीं की जाती हे वे इजमकर आवा सरल होता है व्यापार का वहां थत वकरी के लिए तो कि कहलाता है free trade अगला है Asian drama किसकी प्रसित्य पुस्तक है तो BS मिनहास, से ही एक दोस्तों और ये किसकी पुस्तक है तो दोस्तों ये है काल माक्स की दास केपिटल इन्होंने ही लिखी दी दोस्तों और काल माक्स कौन है समाजवाद के जनक कहलाते हैं दोस्तों काल माक्स और इनका ही बोला जाता है विग्यानिक समाजवाद जो जनक थे दोस्तों सा काल मार्क्स को ही कहा जाता है यह जर्मनी के थे दोस्तों परन्तु इंग्लेंड में निवास करते थे आगे बढ़ते हैं अगला देखते हैं अगला है डिमन में से कौन से पुस्तक अमर्च सेंद वरा नहीं लिखी गई है तो कलेक्टिव चॉइस एंड सोशल वेलफेयर और इनकाइं नहीं लिखें है दोस्तों इन्हों ने जी तीन पुस्तक नहीं लिखी गया है परन्तु इन्हों पुस्तक इनकी हिए पुस्तक हैं और इसका उत्तर क्या है दोस्तों जैसे कि कलेक्टि चॉइस और सोचल वेलपेर इनकी पुस्तक होगी पॉवर्टी एंपेमिन्स ये भी इनकी की पुष्टक होगी इंडिया एकोनॉमिक डेवलप्मेंट और सोचल अपोर्चुन नीटी ये भी पुष्टक इनकी होगी दोस्तों इस प्रकार हमारा उत्तर होगा डी मतलब सभी की सभी पुस्तिक के किस ने लिखी है अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्थी सेन ने वानित जी पत्रीका वानित जी का प्रकाशन कहां से होता है तो नई दिल्ली मुंबई न्यूयार्क या कलकत्ता कहां से प्रकाशित की जाती है वानित जी नाम की पत्रीका तो दोस्तों यह वानि दोस्तों मुंबई मैं हिया हैा रिजरव बैंक और सभी का मुख्या लय वहको उनके बारे में भी मैंने आपको बताया है उनका नाम कमेंट में बताना है यह आपके लिए प्रश्ण है नहीं योजन पत्रिका का प्रकाशन कहां मासिक पत्रिका है और इसका प्रकाशन किया जाता है सुचना और प्रसारण मंत्रा लाई द्वारा गोल्डन हेंड शेक स्किम किस से संबंदित है तो विदेशी कंपनियों का आमांत्रित करने से सारवजनिक उध्यमों में निजी निवेश करने से संयुक्त उध्यम और लगवेशकापूर और तायवान तक जबसकिवा और ताइवान पेर और तो दोशुक्त को मिला कर बनाया जाता है कौन सा के से एशियन टाइगर्स इन के लिए ये प्रयोक्त किया जाता है आगे बरते है अगला अर्थशाष्य का नोबल पुरश्कार किसने इस्थापि स्वीडन से दिया जाता है दोस्तों और शिशास्टे का नोबल और दोस्तों बाकी के नोबल कहां से दिये जाते हैं तो यह दिये जाते है नौर्वे से अगला है द फ्यूचर ओफ इंडिया नामक पुस्तक किस ने लिखि कि विमल जालान दीपक चोप्डा अमिताप घोशी NKC तो दोस्तों the future of India नाम की उस तक के जो लेखा खें दोस्तों वे हैं विमल जालान और दोस्तों NKC है जो वरतमान में पंद्रवावित्ता योग बनाया गया है दोस्तों उसके अध्यक्ष हैं भरत में सबसे पहले किस राज्य में मुल्ली वर्धित कर मतलब वेल्यू एड सबसे पहले इंडिया में हर्यान में लागु किया गया हर दोस्तों वर्तामान में मनोहरलाल खट्र वर्तमान में हर्याना के मुख्य मंत्र निम्न मेंसे किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक कहते हैं STEPHANIE सामाजिक समता भी बड़ेगी और शिशुओं का पोशेंट भी बड़ेगा पर ये भोजन के अधिकार के अंतरगत नहीं आता है अगला है दोस्तों मौड़ वेट किसे संबंदित है तो दोस्तों ये टेक्स संबंदित है मुल्य वर्धित कर से अधार क्या है आधार के बारे में सब जानते हैं दोस्तों भारती नागरिकों की विशिष्ट पहचान के लिए ये बनाया गया है दोस्तों इसको डाइरेक्ट करता है भारत में नियूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था सन 1948 में सोतनता के अगले ही वर्ष अगला है इंदीरा आवास योजना किन लोगों को आवास में सहायता देने वाली योजना है तो विकलांगों को अनाथों को गरिब ग्रामिनों को या गरिब नगरवासियों को किन के लिए इंदीरा आवास योजना शुरू की गई थी तो दोस्तों इंदीरा आवास योजना का लक्ष रखा गया था गरीब ग्रामिनों को आवास उपलब्द कराने से उनको आर्थिक सायता दी जाते हैं ताकि अबना फक्का मकान बना स जो चीज़ें होती है उनको एक माग से justify किया राता है trips ओर trains पर किस से संबंधित है तो trips ओर trims आईमf WTO, IBRD, IDA कि इनसे संब्धित होंगlez trips Achmo, trips Achmo, trips Achmo जन्रल व्याण टेड इसका पूराना रूप हुआ करता था गेट का इस्तान किस ने लिए तो दोस्तों वर्ड ट्रेड ओरगनाइज़ेशन ने आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगला देखते हैं कार्ल मार्क्स में में से किस देश के थे तो जर्मनी होलेंड फ्रांस या ब्रिटेंड दोस्तों यह कहां के थे इसी वीडियों में आपको पहले बता चुछा है दोस्तों यह जर्मनी के थे पर अवास और शहरी गरी भी उनमूलन मंत्रा लित वरा हाली में जारी किये गा है आकडों के अनुसार गंदी बस्तियों के सबसे अधिक संख्या में सबसे किस राज्य में जादा है तो दोस्तों कहने का मतलब है कि सबसे जादा गंदी बस्तियां किस राज्य में है यह दोस्तों आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है द दोस्तों दास के पिटल के बारे में हमने इसी विडियों में जाना है और यह प्रकाशित होई थी 1867 में आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगला है इंदिरा गांधी राष्टी व्रध्धावस्ता पेंचन योजना के अंदर का 60 वर्ष से अधिक आयोवाले व्यक्तियों के लिए पेंचन की राषी प्रतिमाह 200 रुपे से बढ़ादर कितनी कर दी गई तो पहले 200 रुपे दी जा थी दोस्तों अब हो गई है यह 500 रुपे भारत सरकार ने निम्न में से किस कल्यान योजना को शुरू किया जीवन आधार जीवन कोलम कॉमल मध्यान भोजन जीवन अम्रत य दोस्तों भारत सरकार द्वारा जिस योजना को शुरू किया गया है दोस्तों में जीवन मुफे राज्यसरकर सरकार की योजना वो कौन सी योजना है वो है जीवन तरंग बाकी सब केंद्र सरकार की योजना है महात्मादान धी राश्टी ग्रामीर रोजगार अधीनियम के अंतरगत कारीरत कामगारों की मजदूरी अब किस पर आधारी थे तो दोस्तों कारीरत कामगारों को जो मजदूरी जी दोस्तों वो निर्भर करती है उपभोक्ता मुल्य सोचकांग पर आगे बढ़ते हैं अगला देखते हैं दोस्तों भारत की समस्त प्रदेश में इस्थित गाउं प्रधान मंत्री ग्राम सलग योजना के अंतरगत आते हैं यदि उस गाउं की जन संक्या क्या हो मतलब प्रधान मंत्री निवासी होने चाहिए जिस गाउं को जोड़ा जाना है तो वहां पर दोस्तों कम से कम एक हजार निवासी उस गाउं में होने चाहिए भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई थी उसका नाम क्या था तो राजीव आवास मित रूप से इसकोल गुना लें के लिए मध्यान भोजन योजना आगे बढ़ते हैं देश के सभी जिलों में कार्यान वित किया जा रहा है कौन सा कार्यक्रम नवदय विध्याले राजीव गांधी ग्रामेर विध्यूतिकरान योजना सर्वशिक्ष्या अभियान या मनरे मारेतबर ने रहे हैं अगे बढ़ते हैं अगला देखते हैं अगला है पूरा अर्भन एमिनिटी इटा Г्या मध्य विक अंटन भिकह समय और लिज?, इसको सबसे पहले किस ने शुरू किया था तो दोस्तो एपीजे अब्दुलकलाम जी ने शुरू किया था जो हमारे भारत के पूर्व जश्वी राष्टरपती थे निम्न लिखित राज्यों में से किसके दुआरा अपना वन अपना धन योजना शुरू की गई तो दोस्तों अपना वन अपना धन योजना को शुरू करने का स्रे जाता है दोस्तों हिमाचल प्रदेश राज्यको मेकिन इंडिया कारेक्रम का लोगो क्या है तो दोश्तों ये तो बहुत ही सरल है, share, हाथी, चीता या कंगारू, आप आसानी से बता सके हैं दोश्तों, और इसका logo क्या है, share, make in India का logo क्या है, share, निमन में से कौन सा भारत निर्मान का अंग नहीं है, तो दोश्तों ये आखरी प्रेशन हैं, ऑप्शन्स हैं, गरामीन एग्लिफोनी को बनाया गया है तो दोस्तों यह थे आज के। प्रश्णों का रिवीजंच का विडियो आशा करता हूं का आप यह पसंद आया होगा व। कसंद आये दोस्तों विसे लाइक करिए कमेंट करके बताइसे का। कैसा लगा, आपके सुझाओं भी कमेंट में आमड़ी थे तो आपके सुझाओं आपको कमेंट में दीजिए, आप जितने भी सोचल मेडिया प्लेटफॉर्म का यूज करते हैं दोस्तों वहाँ पर इस वीडियो को शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चेनल स्ट्रीविजेडी को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाईए ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो अप्लोड हो आपको तुरांत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और किसी भी अपडेट को आप मिस ना करें थैंक्यू